तो हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप दोस्तों। आज मैं आपको बताने वाला हूँ samsung का एक कमाल का हिडन फीचर। आप बोलोगे यार डेली यार एक हिडन फीचर बताता है और एक ही चीज बोलता है, बट ये वाला जो हिडन फीचर है यार बहुत ही काम का है। ये हिडन फीचर बोल सकते हैं आज के टाइम पे डेली यूजेस के लिए बहुत ही काम का है। बहुत लोग इस चीज़ के लिए कोई भी थर्ड पार्टी ऐप को डाउनलोड करते हैं और उस फीचर को वहां पर यूज करते हैं। तो ये फीचर आपको without any third party app download करे आप इस फीचर को यूज कर सकते हैं, जो कि बहुत ही काम का फीचर है दोस्तों। वीडियो स्किप मत करिएगा, वीडियो पूरा देखिएगा तो ये आप समझ पाएंगे। और सबसे जरूरी चीज दोस्तों, मुझे जरूर बताना है कि ये फीचर आपको पहले पता था और ये फीचर आपके लिए इंपॉर्टेंट है कि नहीं। और सबसे जरूरी यार, चैनल लोग मेरे चैनल को देखते तो बहुत हैं और मेरी वीडियोस देखते तो हैं, बट मेरे चैनल को Subscribe नहीं करते दोस्तों। ऐसा मत किया करो यार, चैनल को Subscribe कर लिया करो और साथ में नोटिफिकेशन वाले बेल आइकन को भी दबा दिया करो। तो वीडियो स्किप मत करिएगा, वीडियो को पूरा देखिएगा तो ये आप समझ पाएंगे। तो चलते हैं आगे दोस्तों। दोस्तों ये जो हिडन फीचर है, ये हिडन फीचर ये है आपको दोस्तों आज की डेट में अगर कोई चीज़ को स्कैन करना हो या फिर बोल सकते हैं कोई डॉक्यूमेंट्स को आपको स्कैन करके भेजना हो, तो हमेशा हम थर्ड पार्टी ऐप को ही यूज़ करते हैं या फिर कोई भी हम प्ले स्टोर से कोई भी स्कैनर ऐप डाउनलोड कर लेते हैं और उसका यूज़ करते हैं। दोस्तों एक चीज़ बता दूं, आप ये सब चीज़ अपने कैमरा ऐप के थ्रू कर सकते हैं बहुत ही इजीली, वो भी पीडीएफ फॉर्म में भी स्कैन करके आप सेंड कर पाएंगे। तो वो कैसे, वही मैं आपको आज बताने वाला हूँ। तो आप देखेंगे मैंने इस कैमरे को यहाँ पर ओपन कर लिया है, कैमरा मेरा यहाँ पर ओपन हो गया। कैमरे के बाद अब मुझे करना क्या है, जिस चीज़ को मुझे स्कैन करना है वो स्कैन वो वो पेज या फिर वो डॉक्यूमेंट्स मुझे इसके सामने लेके आना है। कैसे, आपको बताता हूँ। like मुझे इसको स्कैन करना है, आपको दिख रहा होगा ये मुझे स्कैन करना है। मैंने यहाँ पर पैच करा और आप देखेंगे यहाँ पर वो डॉक्यूमेंट्स ऑटोमेटिक दिख रहा है। आप देख रहे होंगे येलो कलर का आपको यहाँ दिख रहा है और ऊपर आपको टैप टू स्कैन वाला ऑप्शन भी दिख रहा है। सिंपली आपको टैप टू स्कैन वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और अब देखेंगे ये आपको ऑटोमेटिक यहाँ पर ऐसा बता देगा। आप देख रहे होंगे ऑटोमेटिक आपको सजेशन करके ये ऐसा बता रहा है। यहाँ पर आपको क्या करना है, अगर आपको टेक्स्ट के फॉर्म में चाहिए तो सिंपल आप टेक्स्ट पे करेंगे तो वो टेक्स्ट के फॉर्म में आपको दिख जाएगा और पूरे टेक्स्ट को डिटेक्ट करके आपको बता देगा और आप डायरेक्ट उसको कॉपी भी कर सकते हैं। ठीक है, ये तो हो गया नॉर्मल फंक्शन, बट हमें इसको स्कैन, तो हमें इसको करना है यहाँ से सेव। ठीक है, यहाँ से सेव करने के बाद आप देखेंगे ये सेव हो चुका है, ये सेव हो गया है। आपको अगर इसको पीडीएफ में चाहिए तो आप डायरेक्ट इसको पीडीएफ में भी ले सकते हैं। कैसे, तो उसके लिए आपको करना क्या होगा, यहाँ जाना है आपको अपने मोबाइल के samsung नोट्स ऐप में। samsung नोट्स ऐप में जाने के बाद यहाँ पर प्लस में जाना है। प्लस में जाने के बाद यहाँ पर इस पर क्लिक करना है। यहाँ क्लिक करने के बाद आपको क्लिक करना है अरेंजमेंट में और यहाँ पर आपको स्कैन पे क्लिक कर लेना है। स्कैन पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर इस पर यूँ क्लिक करना है और अब अब यहाँ पर आपको अपने डॉक्यूमेंट्स को स्कैन करना है। ठीक है, अब मैंने यहाँ पर आ गया हूँ, ये डॉक्यूमेंट को मैंने आप देख रहे हैं येलो कलर का हो गया ऑटोमेटिक आइकन, और आपको यहाँ पर ऐसे क्लिक कर लेना है। जैसे क्लिक करेंगे सेम जो पहले आ रहा था वहाँ पर हमने इमेजेस में करा था और यहाँ हम पीडीएफ में करेंगे। हमने इसको डन कर लिया, ठीक है। डन करने के बाद आपको इसको सेव पे क्लिक करना है। अगर आपको और फोटो खींचना है या फिर बोल सकते हैं और आगे आपको पेज स्कैन करना है तो आपको कंटिन्यू स्कैन कर लेना है और यहाँ पर आपको सेव पे क्लिक कर देना है। सेव पे क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं ये ऑटोमेटिक यहाँ पर आ गया है और आपको यहाँ पर इसको जैसा चाहे इसको बड़ा कर सकते हैं। ये हो चुका है, आप देख रहे हैं। अब आपको इसको सेव करना है पीडीएफ में, तो यहाँ पर जाइए थ्री डॉट्स पे और यहाँ पर आपको मिलेगा सेव एस पीडीएफ फाइल। आपको दिख रहे होंगे ये आपको पीडीएफ फाइल में मिल जाएगा। तो आप पीडीएफ फाइल के थ्रू उसको सेव भी कर सकते हैं। और अगर आपको डायरेक्ट इसको शेयर करना है पीडीएफ में तो यहाँ पर जाएं शेयर पे, यहाँ जाएं पीडीएफ फाइल पे। पीडीएफ फाइल पे क्लिक करने के बाद वो आपसे पूछेगा कहाँ पर आपको उसको शेयर करना है। आपको सिंपली उस पर क्लिक करना है। उस पर जाने के बाद जिसको शेयर करना है आपको उस पर क्लिक कर देना है। तो वो आप देखेंगे पीडीएफ फॉर्म में आपका वो चला गया है। आप देख सकते हैं ये पीडीएफ फॉर्म में यहाँ पर मैंने उसको सेंड कर दिया और ये पीडीएफ फॉर्म में चला गया। तो यही स्कैन कर सकते हैं आप, जितने भी पेज हो आप कंटिन्यू यहाँ पर स्कैन कर सकते हैं। ये जो मेथड है बहुत कम लोगों को ही पता होगा। नॉर्मल आपको स्कैन करना है वाला नॉर्मल पेज करना है तो आप डायरेक्ट कैमरा ऐप से भी कर सकते हैं, फोटोज में वहां पर आप सेव कर सकते हैं। और उसको वापस आपको पीडीएफ में करना है कंटिन्यू पेज पे, तो आप वहां पर samsung नोट्स का यूज कर सकते हैं। तो दोस्तों यही हिडन फीचर था, मुझे लगता है कि बहुत सारे लोगों को नहीं पता होगा, तो उम्मीद है कि आपको ये पसंद आया होगा। मुझे सबसे फीचर तो यही लगा, अगर हमें जल्दी में कोई सिंगल पेज ही स्कैन करके किसी को सेंड करना है तो हम उसको नॉर्मल वाले फॉर्म में भी सेंड कर सकते हैं, फोटोज़ फॉर्म में, जो कि काफ़ी अच्छा यहाँ पर आ जाएगा। आप देखेंगे काफ़ी अच्छा वो डिटेक्ट करता है और हमें टैप टू स्कैन पे क्लिक करना है और वो ऑटोमेटिक आपको क्रॉप करने का ऑप्शन भी दे देगा। आप अपने हिसाब से उसको सेव यहाँ पर कैसा भी चाहे उसको कर सकते हैं। तो thank you दोस्तों। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो रियल में पसंद आई तो प्लीज़ लाइक जरूर करें, और अगर आपको लगता है दोस्तों मेरी वीडियो कुछ कमी है, मैंने कुछ आपको गलत बताया तो आप मुझे डिसलाइक कर सकते हैं और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको ये मेरी वीडियो कैसी लगी। सबसे ज़रूरी चीज़ दोस्तों, जैसा कि मैं पहले भी बोल चुका हूँ, प्लीज़ यार चैनल Subscribe करना ना भूलें और साथ में नोटिफिकेशन बेल आइकन को भी दबाना ना भूलें। और अगर आपको लगता है यार अपने भाई को थोड़ा बहुत और अच्छा आपको लगता है और अच्छा मैं लगता हूँ आपको, या मेरी वीडियोस आपको ज़्यादा अच्छी लगती हैं, तो प्लीज़ यार मुझे इंस्टाग्राम फेसबुक फॉलो करना भी ना भूलें। मुझे पता लगे कि यार मेरे जो मेरे सब्सक्राइबर हैं वो मुझे पसंद करते हैं। दोस्तों प्लीज़ Subscribe और फॉलो और like करना ना भूलें। तो thank you दोस्तों।